नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका कर्क राशि वालों। आने वाले 7 साल आपके कैसे रहेंगे? साल 2024 से 2030 तक का वक्त क्या कुछ बड़ा बदलाव लाएगा? आपका करियर, आपका कारोबार, वैवाहिक जीवन, लव लाइफ, जो विद्यार्थी हैं उनके लिए क्या आप जॉब करेंगे या फिर व्यवसाय या कुछ अपना अलग हट के कार्य? चलिए आज जानते हैं विस्तार से, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो वैदिक ज्योतिष के अनुसार साल 2024 से 2030 तक का वक्त कर्क वालों आपके लिए कुछ खास जरा हटके, क्योंकि कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा हैं और चंद्र ग्रह को मन का कारक माना जाता है, मानसिक शांति का कारक माना जाता है, चंचलता और माँ का कारक भी है। खान पान व्यवहार के कारक भी चंद्रमा होते हैं। तो चंद्रमा लगभग सवा दो दिन में, दो दिन से आ, सवा दो दिन में एक राशि से दूसरे राशि में गोचर करते हैं। और दूसरी तरफ आपके ऊपर चल रही है शनिदेव की ढैया। शनिदेव पूरे 30 महीने में एक एक राशि में रहते हैं और इसके बाद दूसरी राशि में जाते हैं, यानी कि ढाई साल में। जो देवगुरु बृहस्पति हैं, कर्क राशि में बृहस्पति उच्च के होते हैं और वो 13 महीने में राशि परिवर्तन करते हैं। और साथ ही जो राहु केतु हैं वो डेढ़ साल यानी 18 महीने में राशि परिवर्तन करते हैं। तो आने वाले 7 साल, मतलब आने वाले 7 साल आप कर्क वालों का करियर, कारोबार, धन की स्थिति, स्वास्थ्य, वैवाहिक जीवन, प्रेम जीवन और नौकरी व्यवसाय के साथ विद्यार्थियों के लिए कैसा रहेगा वक्त। तो देखिए, आपके ऊपर शनिदेव की ढैया चल रही है और ढैया ढाई साल का होता है। अब ये ढैया आपके लिए कैसा रहेगी पहले ये जानते हैं। देखिए, अभी ढैया आपके ऊपर चलेगा 2025, करीब आधा साल तो चला ही जाएगा ढैया में। ढैया में सबसे ज़्यादा प्रभाव होता है आपके स्वास्थ्य पर, पहला प्रभाव। दूसरा आपके रिश्तों पर, तीसरा आपके माता-पिता के स्वास्थ्य पर। तो अगर इन तीनों तीनों चीज़ पर आप ध्यान दे लिए तो फिर उतनी मुश्किल नहीं होगी। अब देखिए, आपकी कुंडली के अष्टम भाव में है इस समय शनिदेव, और अष्टम भाव होता ही है अनिश्चितता का भाव। 2024-2025 के आधे वर्ष तक खासकर थोड़ा सा सावधानी के साथ गुजर जाने दीजिए। पर अच्छा क्या होगा? देखिए, अच्छा ये होगा कि हर मुश्किलों से, हर परेशानियों से आपकी रक्षा होती रहेगी। दूसरा, आयु के लिए अच्छा है, स्वास्थ्य की मुश्किलें तो आएगी पर आयु पे संकट नहीं है। मनोवांछित फलों की प्राप्ति भले ही देर से हो पर होगी जरूर। अब शनिदेव और चंद्रमा दोनों में शत्रुता है और इन ढाई साल में खासकर जब शनिदेव के साथ गोचर में चंद्रमा आकर बैठ जाएं तो वो जो सवा दो दिन का वक्त है उसमें संभल जाइए तो अति उत्तम। नए काम में सोच समझकर हाथ डालिए, पहले से जो काम कर रहे हैं वो ठीक है। कहीं निवेश करना चाहते हैं नया तो अभी रुक जाइए, बड़ा इन्वेस्टमेंट ना करें, हल्की फुल्की कर सकते हैं बड़ों से सलाह लेकर। तो ढैया समाप्त होने के बाद क्या होगा, आपके मन में ये भी सवाल होगा। देखिए 2025 का आधा वक्त तो ढैया में बीतेगा, लेकिन उसके बाद वैसे भी उतरती भी ढैया उतनी कष्ट नहीं देती, यानी कि 2024 के अप्रैल के बाद से थोड़ी कष्ट कमेगी। अभी चढ़ती हुई ढैया जितना परेशानी दे रही है, उतरती हुई ढैया उतना परेशान नहीं करेगी, तो वहाँ से कष्ट थोड़ा कमेगा, उतना परेशानी नहीं होगा। और जब पूरी तरह से आपकी ढैया समाप्त हो जाएगी 2025 में, तो यहाँ से 26 और 27 ये साल अति शुभ साबित होंगे। जिस कार्य में, जिस क्षेत्र में हाथ डालेंगे वही सफलता। भाग्योदय तो होगा, इच्छाओं की पूर्ति भी होगी। अब शनिदेव आपकी गोचर कुंडली में भाग्य स्थान पे हैं इस समय, तो आप अपना वाहन, आप अपनी कोई प्रॉपर्टी, मकान ले सकते हैं। ये समय आपके लिए सर्वोत्तम है। और परिवार का सुख भी मिलेगा, यहाँ तक कि संतान प्राप्ति के योग बनेंगे। संतान है तो उनका डेवलपमेंट होगा। अगर आप नौकरी करते हैं तो इंक्रीमेंट, प्रमोशन के योग बनना तय है। तो संतान प्राप्ति के साथ संतान की तरक्की और विदेश यात्राएं, लंबी लंबी दूरी की यात्राएं करेंगे, विदेशों से लाभ होगा। तो समय अच्छा है। देवगुरु बृहस्पति का भी आशीर्वाद आप पे बरसेगा। वैसे तो अभी बरस रहा है, 22 अप्रैल के 2023 से ही बरसना शुरू हो चुका है, क्योंकि देखिए शनिदेव जो अशुभ प्रभाव दे रहे हैं उसको बहुत हद तक कम कर रहे हैं देवगुरु, यानी देवगुरु आपकी रक्षा कर रहे हैं। 2024 तक आप, अप्रैल 2024 तक अगर आप कोई नया काम करना चाहते हैं, याद रखिए शुरू करना चाहते हैं, आप कर सकते हैं, क्योंकि देवगुरु का आशीर्वाद आपके ऊपर बरस रहा है। अगर आप व्यापार का विस्तार करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, कार्यों की सिद्धि होगी, बड़ा टेंशन नहीं है। तो 2026, 27, 28 ये जो ढाई साल का वक्त रहेगा ये सर्वोत्तम होगा, मील का पत्थर साबित होगा, क्योंकि इन ढाई सालों में जो 2026 में देवगुरु बृहस्पति आपके लग्न में आ जाएंगे, मतलब आपकी ही राशि में, आपके यहाँ पे उच्च के भी हो जाते हैं, यहाँ पे गुरु उच्च के हो जाएंगे और सभी तरह के शुभ फल देना शुरू कर देंगे। यानी देवगुरु सात तरह के वरदान देते हैं। लड़कियों के लिए विवाह के कारक है, तो जो लड़कियां हैं कर्क राशि की उनका विवाह होगा।
सप्तम भाव को देखेंगे और देवगुरु की दृष्टि में अमृत है। दूसरा, धन देते हैं, सुख देखते हैं, नौकरी व्यवसाय में उन्नति कराते हैं, यानी कि जितने भी शुभ चीज़ें हैं, मंगल चीज़ें हैं, घर परिवार में शुभ मंगल कार्य होंगे, अपना भूमि भवन प्रॉपर्टी का सुख मिलेगा, वो सारा कुछ देवगुरु देंगे। तो यहाँ पर गुरु उच्च के हो जाएंगे और शुभ फल देना शुरू करेंगे। अगर आप नौकरी करते हैं तो मनचाही जगह ट्रांसफ़र होगा, प्रमोशन होगा। 2027-28 धन के मामलों में आप बड़े भाग्यवान रहेंगे। आपको यहाँ कहीं कोई चिंता नहीं करना, आपको टेंशन भी नहीं लेना, आपके लिए सर्वोत्तम वक्त है। तो अब देखिए, जो कर्क राशि वाले हैं, 28 के बाद 28, 29, 30 ये समय भी आपके लिए ठीक है, लेकिन जितना अच्छा 26, 27, 28 है, ये वक्त बहुत समय के बाद आपके लाइफ में आने वाला है, इसका फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा। तो उसके पहले हम जान लेते हैं 2024 आप विद्यार्थियों के लिए कैसा रहेगा। देखिए, खास तौर पे जो विद्यार्थी कुछ नया सीखना चाहते हैं, सपनों को पंख लगेगा, प्रयासों में सफलता मिलेगी, पढ़ाई को लेकर गंभीर रहेंगे, मेहनत से लक्ष्य की प्राप्ति होगी। अगस्त सितंबर ये जो 2 महीना रहेगा यह सबसे ज़्यादा अच्छा है, खासकर civil services, engineering, medical, management जैसी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो बड़ी सफलता मिलना है तय है, तो प्रयास जारी रखिएगा। उच्च शिक्षा के लिए घर से दूर जाना चाहते हैं, विदेश जाना चाहते हैं तो फिर अच्छा है। दुनिया के जो प्रतिष्ठित संस्था है वहाँ अगर एडमिशन लेना चाहते हैं, आप सक्षम हैं तो ले सकते हैं। जो एमबीए की तैयारी कर रहे विद्यार्थी हैं, साल के मध्य में हल्की फुल्की दिक्कत होगी जून जुलाई के बीच में, पढ़ाई से ध्यान भटकेगा, लेकिन इसके बाद फिर चीज़ें बढ़िया हो जाएंगी, तो विद्यार्थियों के लिए अच्छा है। लेकिन हम अगर आपके जैसे लव लाइफ की बात करें तो किसी से भी अगर आप प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो पहले उनके बारे में समझ लें अच्छे से, फिर आप आगे बात करें तो उत्तम है। प्रेम विवाह की हालांकि संभावना बनी हुई है। और संतान की बात करें तो देखिए, बच्चों के स्वभाव में थोड़ा बदलाव दिखता है, बच्चे जिद्दी हो सकते हैं, तो उनके साथ समय बिताइए, प्रेम से व्यवहार कीजिएगा। किसी भी तरह का गलतफहमी रिश्तों में ना हो, इसका खास ख्याल रखें। जीवन साथी के स्वास्थ्य का थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। और अगर आप संतान प्राप्ति की चाहत रखते हैं तो 100% संभावना बनी हुई है 2024 में। अब चूंकि धन के मामलों में भी मजबूती आएगी, समाज में प्रतिष्ठा बढ़ेगा और आ, इस समय बिना सोचे समझे कोई भी कदम मत उठाइएगा। कोई पुश्तैनी कारोबार कर रहे हैं उसका विस्तार होगा, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा चिंता भी ना करें।
तो आर्थिक रूप से उत्तम रहेगा वक्त, खासकर जो व्यापारी भाई हैं। अगर आप लोन कहीं से लेकर आप व्यापार को विस्तार देना चाहते हैं तो सरलता से लोन मिल जाएगा। लेकिन विरोधी भी एक्टिव हैं, तो ऐसे में अपने अहंकार, अपने क्रोध को त्याग दें तो विरोधी चाहकर भी आपका कुछ बाल भाई बाका नहीं कर पाएंगे। तो फरवरी और मार्च, इसके बाद नवंबर दिसंबर, ये जो 4 महीना है ये सर्वोत्तम रहेगा 2024 में। खासकर जो लोग नौकरी करते हैं, जो लोग व्यापारी भाई हैं, इन 4 महीनों में जम के कमाएंगे। और सितंबर, अक्टूबर और इसके बाद फिर दिसंबर, आप नौकरी के लिए प्रयासरत हैं तो जॉब प्राप्ति की संभावना 100% है। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।